हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज फेट से मैं आप लोग के लिए एक नए वीडियो लेकर आए हूं जो की है फेस्टेक से लेलेटेड यानि क्यों हमें तरीके से कैसे फेस्टेक लगा है और अपने चेरे को कैसे एक सुन्दर मतलब निखार सके उसके लिए के ह अपने फेशियल वाले पैक लगा कर ले और एक दिन में पूरे चैरे को क्लीन कर ले और पूरे अप पार्टी वेगारा में जा सकते हैं तो उसी के वीडियो लेकर आए हैं यानि कि आज मैं जो जिसके लिप्स पे ब्लैकनेस आज आते हैं किसी को लिपिस्टिक लगाते लगता है साइड साड मë ब्लैक भ्लैक डिखने लगता है तो उसी के लिए के हम वीडियो लेकर आए है कि टीन लिप्स लगती है नाउने पिर छहांपे पर लीप्स मतलब और लिप्स मुंदा निज लगते हैं ड JUDGE तो Himal फेस्पेक लगाएं कि अपने सेड़े को फूरे क्लीन फेशियल जासे दे सके घर पे एकदम जट पर सा पास मिनट में फेस्पेक लग के त्यार और बिल्कुल क्लीन एक स्क्राफ के तरह जैसे आप पालर जाती हैं कोई खास नहीं हम मेड तरीके से हैं तो चले हमें सूजी है लिए सूजी अब देख सकते हैं इसको बनाने के लिए यह नाडियल का पीसा हुआ जो बड़ादा होता है न वह चाहिए तु हम थोरा सा रख लिए हैं फेस्पैक बनाने के लिए मतब तेन चार श्पुन और उसके बादा मतब रोगन बदांव से ओलर आप देख सकते हैं फेस भाउने के लिए और हणी बढ़ यह को सबचिस जावर का हनि सब्चिस में कोई नहीं है मिलावटी नहीं आर्वेडीग नहीं है मतलब साधी के लिए हम सुजी से करेंगे तो पहले हम चेरे को face pack करेंगे चट पट से 5 मिनट में अपने चेरे को बिल्कुल इसील वला clean कैसे दें वही है तो पहले तो पहले तो face pack करेंगे उसके बाद lips का करेंगे तो अज हम दोनों चीज़ बताने वाले हैं तो आप लगाने के लिए कभी भी पैक लगाने के लिए कभी भी पैक लगा तो पहले फेस्वास कर ले तो जो हम नारील का फ्रीशा हुआ अब उड़ादा था उसको हम दोई स्पून देंगे ऐसे हाथ के अलब से लेख सकते हैं कर दो पैक और यह एक तरह का काम करेगा यह फिस्ट नहीं और उसके बाद लाश में पैक लगाएंगे और थोड़ा सा हम इसमें गुलाब जल डालेंगे और इस तरह से गुलाब जल डालेंगे एक इस्पून और थोड़ा सा पानी मिल्ट कर लेंगे इसमें अगर अच्छे से नहीं हो पाई एक फोरा सा बस पानी गुलाब जल अगर ज्यादा हो तो गुलाब जल जल थोड़ा सा मिक्स करने की है कि माल एक फोराद और इसको की तरह नानिल का बुराज दुस्त ररा राता है हुए झाल करद मैं थे पाने जाएं पर काल को या बाल में मिला लेंगे अगरि अपर एक बळाड के प्रेस पे में भीज़ू फिलन की तरह कर में में नारियल काप परादा हिए नारियला चुटता है एप жд sama Ob Cr89ので चमा पार्या नारियल also चिरो टेजयता है नारियल कहीं है यह परासुटा नहीं है परासुटा नहीं है नहीं है तो यह इसकीन के लिए सही रहता है यह इस तरह से इस तरह से इस पर बना के कर लेंगे कर लेंगे पांट से साथ मिनिट उसके बाद फिर दो के हम आते हैं अब हम लिप्स का करेंगे कि चाड़ी के लिए तो पैक लगा लिए और किसी किसी के लिप्स पे अच्छे से कि हम मतलब लग पाते हो और लिप के लिए लिप को पिंक कैसे बनाए उसके लिए के पैक है कि पिंक मतलब बिल्कुल पिंक के तरह बिना लिप लॉस लगाते बिना लिप बाम लगाए हुए ही कैसे अपने लिप्स को पिंक बनाए उसके लिए है यह पैक तो थोड़ा साम सूजी लेंगे लिप चलिए एक स्पून दिख सकते हैं सूजी और थोड़ा सा गुलाब सल यह रहा और थोड़ा सा रोगन वदाम ओईल तोड़ा सा रोगन वदाम प्लेट लगाएंगे लिप्स के लिए यह देख सकते हैं यह रोगन बदाम ओयल है यह लगाएंगे और शहद गुलाब जल, सूजी और रोगन बदाम ओयल और इस तरह से लीट का पैक बनाके लगाएंगे और हलके हलके बरस से लीट को साफ करेंगे वटो लेल आप चलने से डाले नहीं तो हाथ के हल्प से भी यह सॉफ्ट वाले बरस जो आते उससे भी है यह हाथ के हल्प से भी वोट को इस तरह से पिंकी बना सकते हैं जिता से बडस करते हलके हलके जहें नोगर में आण यह रोल से पद्ตयों इस पतार चल BAa कि और तो लिप के लिए लीप के लिए लिप लिए सही राता हैंा एकदव पिंक हो जाए का इस्ती पर लाद तो चलिए हम धोके आते हैं उसके बाद मिलते हैं अब हम चेरा दोकर आ चुके हैं और अब हम हम फेस पैक लगाएंगे यानि की चंदन से मुल्दानी जो मट्की बोलते हैं उसके पैक मनाएंगे और वो लगाएंगे हरीद्वार से इस टाइब का पैकिंग में दिया था हम हरीद्वार से लाया थे तो इसको पैक बनाएंगे देख सकते हैं थोड़ा सा मुल्दानी मिल्की मैंने रखा इसमें थोड़ा सा ग्लाब जल डालेंगे रखा थोड़ा सा वाटर मिला के और पैस पे लागा लेंगे और विल्कुल पीशल वाले क्लीन पैस पास मिना तोड़ा बालु की तरफ प्रैक है शौर प्रैक दिया है मुल्तानी मिटी का के दिया है इस तरह से प्रैक लगा लेंगे इस तरह से प्रैक लगा लेंगे यह ए वाली थिक थी और वाले वाली थी थी तरह से वह इस प्रैक लाना पड़ा और इस तरह से पैक को फान पर साथ मिनट रखके फोलेंगे सुखा लेंगे और तो फाइनली हम फेस दो क्या आ चुके है और आप लोग देख सकते हैं कि मेरा पैक लगाने के बाद चाहरा बिल्कुल क्लीन हो गया आप लोग देख सकते हैं और बिल्कुल रिलेक्स लग रहा और बिल्कुल फेयर लगा लगाने के बाद इदम सॉफ्ट हो गया इसकी पुछी ने कोई टाइटने सॉफ्ट क्योंकि नारियल में तो ओएल रहता ही है इस वजह से चेहरा बिल्कुल क्लीन और बिल्कुल साफ हो गया आप लोगे तो इस तरह से आप चुरूर ट्राइ करें देखिए फेस बिल्कुल क्लीन और सांग बहुत रिलाक्ट लगड़ा आइस के पास भी मसाज भी अच्छे से हो गया अधीश गड़ा तो ही घरते वोमेट तडीके से आप अरां से कर सकते हैं चंदन और सब के पास रहता ही है साउजी और अनाणील का दूरादा पिशा हुआ कि यह मिक्सर में ग्रैंड करके आप इस तरह बना सकते हैं रिज्वात बदाम एंडियन ओल मिला के आप लगा सकते है निप्स भी पिंक हो चुके हैं ते यह लिप्स के लिए भी मैं पैक बताइं हूं एक अलग से तो आप मेरा फॉलो कर सकते हैं इस wrestlers में जरूर अप्लोड बदाना तो चले मेरा फेस बोलने के बाद दूर से आयना से चमक रहा है तो में को पतक चल रहा है बहुत ही फेयर हुआ है फेशल वाले जैसे ब्लू आ जाते हैं तो और कोई खास भी नहीं है तो इस तरह से अपलोड जरूर एक बड़ ट्राइ करना तो करना प्राइ कर साफंपत है बाद कर दोड़िग बड़ जढ ही तो, जरूर बड़ कर दो येदाना, चिक कर दोड़ है जारूर नहीं है तो, ऑष्वर को चाना तो, ऑजघ 다고